दोस्तों आज मैंने इस चैनल पर जिन परसन को इन्वाइट किया है उन्होंने इसेंटली स्क्वेर यार्ट्स कंपनी का बिस्नस विल्पमेंट प्रफाइल का इंटरू इन्वोन ने क्रेक किया है और यह जो परसन है बिसिकली बाई प्रफेशनली क्रिकेटर भी है बहुत अ कि स्क्वेर आट्स में इनका इंटरू एक्स्पिरेंस कैसा रहा और कितने इनके राउंड्स हुए एचाने क्या क्या कोश्शन पूचे हिंदी मोबला एंग्लिश मोबला इचन एवरेधिंग तो पूरा ध्यान से देखना दोस्तों आप इस इंटरू को कोई भी पार्ट आ इंटरू के ओपर चलते हैं तो मेरा जो क्योंटिया मतलब स्क्वेर यार्ट जो कंपनी है यह क्या वर्क करती है और आपका जिस प्रफाइल पर सेलेक्शन हो बिसने वर्पर तो आपका डेटो डे क्या काम रहें इसके बड़ा बेसिक क्लियर करते हो तो Square Yard जो है आपकी तोटली आपका real estate में है mortgage thing में होम रोल में, लोग होम लोन में help करते है और पुरा real estate business का पुरा concept है Square Yard का and I applied through LinkedIn and I applied for business development manager like last to last week only and like interview schedule हुआ and this week only I received my offer letter in hand as a video super super then तो सबसे पहला तो मेरा यह सवाल आता है basically यहां पर कि जब हम by just में apply करते हैं तो यहां पर sorry Square Yard में apply करते हैं तो यहां पर interview के कितने rounds होते हैं basically आपके इस square yard में आपका जैसे जैसे मैंने क्या किया था कि I applied through LinkedIn right so आपको आपना रेजुमे आपको भेजना पड़ेगा वहां पर LinkedIn पर जाओगे तो वहां like different different section होते है people होता है jobs होते है तो मैंने jobs पर जाके देखा तो PDM का post every wealth है Square Yard Company में तो मैंने अपना रेजुमे अप्लोड किया and then I got a call from HR की your resume has been accepted and get ready for interview round and your interview will be scheduled in next week only तो like HR के call के बाद मतलब interview schedule हुने start हुआ through Google meet and everything happened right मेरा 3 round हुआ था round 1, round 2 and round 3 and उसके बाद I got my offer letter yes तो आप के आपर 3 round हुए तो तीनो जो round थे आपके क्या वो तीनो टेलिफोनिक थे या मतलब को इसमें कोई video based भी था round no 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 like HR वाला तो टेलिफोनिक हो सकते हो बट वो चीज HR को बस मुझे convey करने थी कि आपका resume accept हो गया and get ready for interview round interview round was totally video based like google meet के through चीजें हुई थी and round 1 भी वैसे हुआ था round 2 भी वैसे हुआ था round 3 भी वैसे हुआ था तो it's totally through google and zoom meet ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो मतलब टेलिफोनिक जो call था वो तो simply बस एक आपको बस inform करने के लिए था या information वैसे गले के लिए उसके बाद आपके तीन google meet पे round हुए है exactly ठीक है ठीक है और उससे पहले कि में interview questions की तरफ चलो एक सवाल मेरा हो रहा है कि यह जो तीनों round में आपका HR से जो conversation हुआ तो क्या वो proper सारा English में था या कहीं पे आपको लगा कि Hindi में भी आपकी बात हुए सबसे पहले तो मैं चाहता हूँ अभी आप अपना first round का experience कर दो कि पहला आपका हुआ है आप जो कि अपने मता है Google meet पे हुआ first round में HR ने आप से क्या-क्या सवाल पूछे क्या वो notice करते और कैसे answer देना है okay sir मेरा first round दो हुआ था वो senior HR से हुआ था okay and first of all they asked me to introduce myself and उसके बात चीजें पोस्ट के बारे पुछा कि why you applied for BDM post and what are your experiences are you fresher or worked somewhere and फिर थोड़े सी company के बारे पुछा कि what do you know about square yard and who is the CEO and how our company is working so मैं काफे research करके गया था square yard के that it's totally the square yard is totally into the real estate and provide home loan and acquired around like inka भी काफी they recently raised the funding of 10 crore in India so यह सब चीजी है मतलब मुझे Hindu newspaper के थू जाके मैंने google पे search किया to square yard का आटिकल काफे मिला तो मैंने वो पढ़के अच्छे से अपना homework करके गया था कि HR की question को मैं counter कर सकूँ as soon as possible तो first round में ऐसे ही चीजे होई थी properly normal था first round उतना मतलब deep नहीं था but second round and third round was quite deep ठीक है तो यह जो अदर्श अपना पहला round था यह कितने duration तक चलाओग अप्रोक्सिमिट हां sir first round I would say कि like 20 minutes around 20 minutes और आप दूसरे round के लिए select हुए है कि नहीं हुए क्या वो on the spot आपको बता दिया था या आपको बाद में पता लगा no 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 sir on the spot they will not tell they will say कि I will get back to you and if you get selected for round second our HR will contact you through call and you will get link through mail तो मुझे call भी आया है second day only my round second was schedule NHR का call आया है कि qualified and round second was in evening super done yeah ठीक है done तो अभी आपन चलते है आदर्श के दूसरे round के तरफ जो कि आपने बता है अगेन Google meet पही था so अभी आदर्श में चाता हूँ आप अपना second round का भी इंट्रेक्स्पिरेश करो कि second on matcha में क्या-क्या सवाल पूछो और यह पहले round से कितना अलग था सर पहले बाद में इसे बताया कि introduction था तो थोड़ा सा light way में introduction चला मेरा मतलब चीजें questions भी light way में थी round one में but round two में चीजें start तो हुई introduction से कि आदर्श introduce yourself because वहाँ पे एक BDM like I think business development manager किसी company के किसी post पे थे and he came and took my interview तो मतलब पहला question था कि introduce yourself and why you applied and what you know about this company यह तीन question तो constant थे मुझे round two में भी but round two में business development के काफी question से कि you sitting as a business development manager and this is the question of real business scenario based and how you will flow out and how you will answer accordingly तो मतलब वहाँ पे जैसे चीजें काफी deep में थी कि वहाँ पे counter questions बार पर आ रहे थे कि अगर ऐसे नहीं होता है अगर कोई सामने से reward करता है तो how you will react and how you will respond because end of the day the main aim of the business development manager is to like you know develop the business in a profitable way and have that win-win situation on the both the side and maintain that relationship with the customer for the long period of time तो आपको चीजे ऐसे flow out ने बताने पड़े कि वहाँ पे interviewer को कि सामने वाले को भी लगे कि यहां बंदा पढ़के आया है and company के बारे में बहुत कुछ पढ़के गया था वो चीज मुझे help होई क्योंकि पार बार उनका question था कि what you know about company and what are the current situation आना हमारी company अभी कैसा करें because मैं अगर किसी company को join करने जा रहा हूं तो उनका भी सामने सा expectation है कि बंदा मेरे company को बढ़के आया होगा जहां पे वो join कर रहा है तो बढ़ता है कि जैसे फॉर्मल अगयरा में अगर बैटेंगे तो बैटर रहेगा थोड़ा ऐसा या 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 ठीक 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 मुझे सुरात में फिर्स्ट रांड में बोल दे थी कि round 3, round 2, round 2 and round 3 में आपको dress up अच्छे से करना है in very formal way like white shirt pen low या फिर denim jeans pen low like in very coat pen low या फिर ऐसा but dress up in very formal ले तो वो बहुत effect पढ़ता है उसका ठीक ठीक है done तो उसकी बाद अदर्श आप final round के लिए select हुए नहीं हुए या आपको फिर कितने दिन में पता लगा जैसे फर्स्ट राउट में था कि अचार का कॉल आया कि वो selected and round 3 में दूसरे तीसरे देन ही हो गया और साम के टाइम में राउंड 5-5 o'clock हुआ था या ठीक है Dan तो अभी आप final round के बारे में भी आदर्श बता दो detail में okay सर फाइनल राउट एक्चुली मतलब दूबाई के सर है as a business development manager उस company में ही है बट मेरा इंटर्वी जुआ था because I applied for international hiring तो offer letter जो मुझे आया है वो का कतर का आया है through Dubai like I applied for square yard company for international hiring तो I am having that offer letter for Qatar तो वहां business development manager वो कतर के सर थे दुबाई सर डायेट थू जूम मिटिंग मेरा हुआ था तो round 3 में चीज़े वैसे ही थी इंटर्डूस किया मैंने उसके बाद उनके direct questions थे की scenario बेज, business scenario बेज and actually थोड़ा सा मतलब you know like questions ऐसे थे he just want to check my confidence and how I react to the situation and the difficulties level अगर मैं किसी company में as a medium जा रहा हूँ तो वो चेक करना चाहरे थे कि react कैसे कर रहा है और इसका flow of mind कैसा है कि अगर difficult situation में है तो एक ऐसा decision लेता है तो उनके पुरे business मतलब from starting only पुरे business related questions थे in very deep manner like square yard से भी थे different company से भी थे और वो actually check करना चाहरे थे कि वो real में on ground वो कितने knowledge है मेरे में ठीक है तो basically यह वाला जो round था यह फिर आपका कितने duration तक चला है I would say यह 30 minute चला होगा 30 minutes और जैसे maximum हमने देखा basically दर्श की जो business serpent sales के round होते है तो वापे scenario जुरूर दिया जाता है कि भई जैसे HRX scenario देदेता है कि आप इस situation में क्या करेंगे कैसे handle करेंगे यह मुझे sale करके दिखाओ यह करके दिखाओ तो ऐसा को आपको इन इंटर्वीज में देखने को मिली थी किया यह सर राउंड वन में मिली थी ऐसी चीज कि you have one product and you are going to some organization big organization and you representing this square ad company and this is the product and this is the knowledge and discount you can provide and how you will pitch and negotiate तो मैंने वह 2 minute का मतलब पहले थोड़ा सा माइंड में उसके बाद deliver किया तो वो सब चीज़े होती है but round 2 and round 3 में नहीं थी round 1 में यह चीज़े थी sorted it, ठीक है तो आपके according क्या लगता है अदर्श, सबसे ज़दा वो क्या notice करते होगे किस सीच पर ज़दा focus करते हैं वो I would say this business development manager post is all about how you deliver thing and it's all about confidence and how you convince and make someone fall for you as in a professional way like deal crack करते हो कि नहीं तो आपको एक चीज़े पड़ी कि confident रहना पड़ेगा अपने words की through positive optimistic की रहना पड़ेगा आपके mindset की through कि आप जो बोल रहा हो उसको process करो खुद समझो कि ऐसा तो नहीं कि counter question तुरंत आ जाएगा तो वो सब चीज़े माइड में रखने पड़ी अगर मैं आपको बोल रहा हो की like I have I am solving this problem जो आप मुझे लेके आयो तो मतलब counter questions भी होंगे सामने organization के head के तो आपको वो चीज़ आना चाहिए कि उस चीज़ को settle down कैसे करना है negotiate कैसे करना है at the same time you have to take care कि मैं in professional relationship बना के रखको so that we have that win-win situation on the both side for the long period of time तो यह चीज़े है तो यह तो चलो जैसे इसका interview process हो उसके बाद जब आपका final interview हुआ दर्स तो आपको फिर final कपता लगा कि आप select हो गए sir like within 3 to 4 days बाद मुझे HR का call आता है कि like you have been selected for this medium post for Qatar and Dubai location and if like for the next process मतलब मैं ने ऐसा बोला कि he will send my offer letter to the Dubai location Qatar location and वहाँ पे sir sign करके वापस मुझे offer letter race करके मेरे mail पे आया तो मैंने फिर sign करके उसको वापस भेजा तो ऐसे चीज़े flow out हो जाती है तो मतलब यहाँ पे आपको ऐसा रहेगा कि आपको जो location जैसे आपने international चुना तो आपको जैसे Dubai location आपने बताई है तो आपको उस location पे जाके काम करना होगा exactly sir वहाँ पे salary भी उसके हिसाब से होती है आपका visa भी company कराके देखी because I want to like work outside of India तो मैंने मतलब मेरा ऐसा था कि पहले लेके रखूँ I want to check my capacity कि मेरे में इतना skill है कि मैं crack कर पा रहा हूँ कि नहीं international hiring के लिए I am glad and I am blessed कि I get offer later in my hand so yeah I applied for international hirings Dubai तो मतलब यापने पास option होता है आपन इंडिया के लिए कर सकते हैं इंडिया के लिए इंडिया के लिए इंका साइज Noida location and Bangalore location पे कर सकते हो आप apply and there is a vacancy also तो जैसे ही चलो यह इसका intro process अभी मैं चाहता हूँ अधर आप याप last में कुछ master tips जरूर शेर कर दो कि अगर को person square yards में apply कर रहा है तो किन बातों को इसको ध्यान रखना है क्या चीज जिसको पता होनी चाहिए जिससे कि उनके सारे rounds crack हो जाए sir I will definitely advise की पहले चीज आपको मतलब अच्छे से dress up करके रहना है formal way means because हम जब तक मुह ने खोलते हैं सामने वाला हमारा dress up देखके हमारा behavior देखके judge करता है मतलब मेरी personality कैसी है मेरा outfit कैसा है और मैं positive person हूँ की negative person हूँ तो आपको एक formal way में dress up करके रहना है चेहरे पर smile लखना है so that we have that positive environment कि सामने वाले को पता चले यह दो चीज important है तीसरी चीज आप जिस company के बाद जारो interview देने square yard का जारो हो तो square yard के बारे में थोड़ा article पढ़के जाओ LinkedIn पे profile चेक करो Google ले profile चेक करो कि last one year में कैसा profit हुआ इंका कॉन CEO है और मतलब इंका performance कैसा yearly तो वो सब चीज़ें आपको एक positive wise भी देंगी आपको भी देंगी और सामने जो बंदा sir आपका interview ले रहा है उनको भी समझ में आएगा कि he is well prepared with his homework and all वो यह चार चीज़ हो गई और प्लस राइट आप international hiring के लिए जाओ या फिर Indian hiring के लिए जाओ लाइक नोड़ा लोकेशन है बैंगलोर लोकेशन इस पोस्ट के पड़ेगा आपको चीज़े डिलिवर करने आनी आनी चाहिए and convince करना आना चाहिए positive environment, positive mindset चाहोगे तो definitely clear हो जाएगा and yeah sir this is my advice आपने काफी एच्छे सब्स्प्लें कर दिया और मेरे सारे questions खतम है अभी last में आप अपनी तरफ से audience को कोई अपना मैसी देना चाहते है कोई बात बोलना चाहते है see I think and I feel there is nothing like good living healthy living, around and relaxation if you really want to be a successful person in life you have to put that hard work you can't be at restful and at rest position कि आज नहीं हो रहा है, कल नहीं हो रहा यह सब executed होते है जैसे आप बहुत से job पोर्टल पे आप जाओ LinkedIn पे जाओ, काफी कंपनिया है वह पे job profile explore करो, apply करो HR मतलब मैंने आज के date में काफी कंपनिया में किया and I am glad कि HR का call आया भी है तो आप effort मारोगी तो positive result आता है, तीस में apply करो को 10 का आएगा, 10 में से 5 convert करने को offer later hand में लेकर तो वह सब चीजे है एक positive mindset पे जाओ and have that capacity and skill to convert in that thing into offer later and I wish the best and I wish all the best, thank you so much So, मेरी भी यही विश्रीजादश आप ऐसे अपने करियर में बहत आगे बड़े अभी तो कुछ companies के offer later आपको बहत सारी companies में आपका अपने बहत ग्रोग करे so once again I have a lot of thank you और आप इतने शूट नॉटस के channel आप आपने आपने एक्स किरे किया and one thing more sir I am having my youtube channel and like you guys can connect with my Instagram Id and sir will provide in description so we can connect to Instagram and my YouTube channel Yes and I would like to tell you that basically other show is by professional cricket, you have a lot of cricket or और यह भी हाँ मैं सुरी में बताना भूल गया स्टार्टिंग में तो अच्छा है स्पोर्ट का भी शौक रखना जरूर ही है ना अच्छा रहते हैं तो दोस्तों यह थे अपने साथ अधर्श चीनों ने रिसेंट लेहीं स्कूरेयर को काफी इंजॉय किया होगा स्टिल दोस्तों कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट्स में पूछ लेना अगर यह वीडियो अप्लोगों को अच्छा लगा दोस्तों तो मिलते हैं दोस्तों दुबारत से जल्दी कैसे और इंट्रो एक्सपिरियंस के साथ अब तक के लिए सभी को बेस्ट विशेस गड़ लाग जहिंद